हेलो एवरीवन, आज हम देखेंगे यूनिट नंबर फोर integration संकलन के अंदर जो हम पहला टॉपिक देख रहे हैं indefinite integration मतलब अनियत संकलन। सो ऑलरेडी हमने डेफिनेशन के बारे में बात की है, बाद में वर्किंग रूल के बारे में बात की है। दो वर्किंग रूल थे वो हमने समझा है और उसके बेस पे हम ये एग्जाम्पल अभी देख रहे हैं। सो वो वर्किंग रूल है वो यूज़ होता है एग्जाम्पल के अंदर, और जो स्टैंडर्ड फार्मूला है integration की वो वो भी ऑलरेडी हमने देखी है। सो आज हम अगला एग्जाम्पल देखेंगे। देखो यहाँ पे एग्जाम्पल नंबर फोर लिखा है, a integration of x square plus five x plus six divide by x square plus two x into d x. अब हमें यहाँ पे करना क्या है, इनका जिसका करना है उनको I इक्वल टू लिख दिया। अब देखो ध्यान से, अभी ये न्यूमरेटर है उसमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिया है, द्विघातीय समीकरण x square plus five x plus six. So ये जो हमें इक्वेशन दिया हुआ है न्यूमरेटर में, उनके हम रूट्स फाइंड कर सकते हैं, फैक्टर। तो सिक्स के फैक्टर क्या आते हैं, two and three, two three ज़ा सिक्स। अब दो ऐसे अभी हमें फैक्टर चूज करना है कि उसका मल्टीप्लिकेशन कितना हो, प्लस सिक्स, और एडिशन कितना हो, प्लस फाइव। सो यहाँ पे हम क्या करेंगे, दोनों को प्लस लेंगे। सो दो फैक्टर हो गए हमारे, तो x plus two and x plus three. So ये फैक्टर मैंने यहाँ पे लिखे हैं। अब न्यूमरेटर में तो हो गया, अब डिनोमिनेटर की बात करते हैं। छेदમાં શું છે, x square plus two x. तो यहाँ पे सिंपल दिख रहा है, देखो दो टर्म है x square and two x. अब दोनों में से एक एक्स क्या निकल रहा है, कॉमन निकल रहा है, कॉमन है तो उसको बाहर निकाल दो एक्स को। सो रिमेनिंग जो है वो ब्रैकेट में लिखो टर्म को, तो क्या होगा एक्स प्लस टू। अब दोनों में देखो न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर, अंश અને छेद एक्स प्लस टू दोनों में से कैंसिल हो जाएगा। सो बाकी क्या रहेगा, न्यूमरेटर में एक्स प्लस थ्री वो यहाँ पे लिखा है, और डिनोमिनेटर में क्या रहेगा एक्स, तो वो यहाँ पे लिखा है। सो एग्जाम्पल हमें बड़ा दिख रहा था, अब छोटा हो गया, थोड़ा इजी हो गया। अब क्या करेंगे, ये जो डिनोमिनेटर में एक अकेला एक्स है, ये अंश में आपकी दो टर्म है एक्स प्लस थ्री, दोनों को हम सेपरेट दे सकते हैं। सो एक्स बाय एक्स बीच में ये प्लस और थ्री बाय एक्स ऐसे लिख सकते हैं हम। सो एक्स बाय एक्स का आंसर क्या आएगा, यहाँ पे एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा, तो आंसर क्या आएगा, वन आएगा, वो यहाँ पे लिखा है, और ये three by x as it is रहेगा। अब इजी हो गया।
One plus three by x हो गया। अब हमारे पास पता है रूल है कि दो फंक्शन हो और उसके बीच में प्लस हो ऐसा, तो हम दोनों का सेपरेट संकलन कर सकते हैं। तो देखो यहाँ पे ये वन का संकलन किसके रिस्पेक्ट में, एक्स के रिस्पेक्ट में लिखा है, और <coughs> प्लस ये थ्री बाई एक्स का संकलन यहाँ पे लिखा है सेपरेट। अब हमें पता है कि ये जो वन है उनका इंटीग्रेशन क्या होता है, एक्स होता है, वो लिखा है। अब यहाँ पे क्या है, थ्री जो है वो कांस्टेंट है, तो यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में क्या किया देखो, ये थ्री को बाहर निकाल दिया और इस स्टेप को एज इट इज लिखा पहले। अब थ्री कॉमन निकल गया तो बाकी क्या बचेगा, वन बाय एक्स, उसका ही हमें इंटीग्रेशन करना है। सो ये वन का इंटीग्रेशन क्या होगा, एक्स होगा, और ये थ्री तो कॉमन निकाला है तो ऐसे ही रहना है, कांस्टेंट है उसको। वन बाय एक्स बाकी रहा, उसका इंटीग्रेशन क्या होता है, लॉग ऑफ मॉड्यूलस एक्स। और जब इंटीग्रेशन करते हो जाता है, बाद में क्या ऐड करना है, प्लस सी। सो ये हो गया एग्जाम्पल नंबर फोर। बहुत इजी एग्जाम्पल होते हैं। आप पहला स्टेप परफेक्ट रखो तो उनके बाद के स्टेप जो है वो ऑटोमेटिकली आपको पता ही चल जाएगा कि क्या करना है हमें। अब हम बात करते हैं यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है एग्जाम्पल नंबर फाइव के बारे में। यहाँ पे इंटीग्रेशन ये दिखाई दे रहा है मतलब इंटीग्रेशन करना है। ये dx दिखाई दे रहा है मतलब किसके रिस्पेक्ट में करना है, x के रिस्पेक्ट में करना है। किसका करना है, तो यहाँ पे जो फंक्शन दिया होता है उनका। सो जो भी हमें दिया हुआ है एग्जाम्पल उनको I इक्वल टू करके लिख दिया एज इट इज़. बाद में देखो क्या करेंगे, यहाँ पे इजी हो गया है। देखो यहाँ पे डिनोमिनेटर जो है वो सिंगल है, ऐसा आता है ना तो हमें न्यूमरेटर में जितने भी टर्म हैं उनको सेपरेट दे देना है। મતલબ અંશની અંદર જેટલી બી ટર્મ હોય બે છે, બેની વચ્ચે શું છે, પ્લસ છે, તો બંનેને આપણે અલગ અલગ આપણે આપી દઈએ. તો શું થશે, two divide by cos square x plus ये प्लस जो है वो यहाँ पे रखा है, ये three sine x divide by क्या होगा, कॉस स्क्वायर एक्स। तो दोनों को कॉस स्क्वायर एक्स दे दिया। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, देखो यहाँ पे ये जो टू है मैंने यहाँ पे साइड पे लिखा है, नहीं भी लिखोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये क्यों लिखा है, क्योंकि उन कांस्टेंट है टू, उनको हमें बाहर ही निकालना है, तो यहाँ पे साइड पे लिख दिया। बाकी क्या बचा, one by cos square x. तो ये दोनों टर्म कैसी है, सेम है, सिर्फ लिखा अलग तरीके से है। वैसे यहाँ पे भी ये थ्री कांस्टेंट है तो उनको यहाँ पे लिखा है। बाद में क्या किया, ये साइन है न्यूमरेटर में तो यहाँ पे देखो साइन लिखा है, और डिनोमीटर में क्या है, कॉस स्क्वायर एक्स है। तो एक कॉस एक्स साइन के डिनोमीटर में लिखा है और एक कॉस एक्स को ऐसे ही लिखा है, देखो वन बाई कॉस एक्स। तो एक्चुअली में हम ये तीनों का मल्टीप्लिकेशन करें तो ये टर्म तो सेम ही आती है, ये थ्री साइन एक्स और ये कॉस एक्स कॉस एक्स क्या आता है, कॉस स्क्वायर एक्स, सिर्फ अलग तरीके से लिखा है। क्यों लिखा है वो आगे के स्टेप में आपको पता चलेगा। अब देखो यहाँ पे one by cos square x है, तो हमें पता है कि वन बाई कॉस एक्स है तो उनको हम क्या लिख सकते हैं, सेक एक्स लिख सकते हैं। So one by cos x की जगह पे हमने सेक एक्स लिखना है। सो यहाँ पे कॉस स्क्वायर एक्स है तो क्या लिखेंगे, सेक स्क्वायर एक्स लिखेंगे। सेम प्लस ये ये थ्री एज इट इज़ है। यहाँ पे वन बाई कॉस एक्स है तो उसकी जगह पे सेक एक्स लिखा है। अब ये रेशियो हो गया sine x by cos x का, तो ये हमें पता है sine x by cos x ratio को हम क्या लिख सकते हैं, टेन एक्स लिख सकते हैं। So sine x by cos x की जगह पे क्या लिखा है यहाँ पे, टेन एक्स। अब देखो यहाँ पे ये एक टर्म है और ये सेकंड टर्म हो गई, ये प्लस के दोनों साइड। सो और उसके बीच में क्या है, ये प्लस है, तो हम दोनों टर्म का या तो दोनों फंक्शन का हम इंटीग्रेशन सेपरेट कर सकते हैं। तो ये इंटीग्रेशन देखो two s x square x को दे दिया और ये इंटीग्रेशन ये उनको भी दे दिया, सेपरेट कर दिया। अब देखो यहाँ पे ये टू कांस्टेंट है तो उसको इंटीग्रेशन जो है साइन integration की साइन है उनसे बाहर निकाल दिया है, और ये थ्री है तो थ्री को भी कांस्टेंट है तो उनको भी बाहर निकाल दिया। अब बाकी जो बचा है उनका हमें क्या करना है, इंटीग्रेशन करना है। अब सेक्स स्क्वायर एक्स है and sec x into tan x है, तो उसका इंटीग्रेशन क्या होता है, तो देखो ये टू जो है वो एज इट इज़ यहाँ पे लिखा है, तो सेक्स स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, टेन एक्स। टेन एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, सेक्स स्क्वायर एक्स, तो सेक्स स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, फिर से टेन एक्स आ जाएगा। ये प्लस एज इट इज़, ये थ्री कांस्टेंट है तो वो एज इट इज़। अब sec x into tan x उसका इंटीग्रेशन क्या होता है, सेक एक्स होता है। अब इंटीग्रेशन हो गया तो प्लस सी लिखना है, सो ये हमारा आंसर आ गया। अब ये जो सभी स्टैंडर्ड फार्मूला है ना वो हमें याद रखनी है। देखो यहाँ पे है, हमने अभी कौन सा यूज़ किया, सेक्स स्क्वायर एक्स, तो सेक्स स्क्वायर एक्स का क्या होता है, टेन एक्स, और दूसरा कौन सा यूज़ किया, sec x into tan x, तो उसका आंसर आता है सेक एक्स। सो <coughs> आपको ये फॉर्मूला पता होगी तब जाके आप एग्जाम्पल सॉल्व कर सकोगे। तो ये अच्छी तरह से करना है, समझना है। सो कोई भी एग्जाम्पल आए आपको पता है, मेथड पता है, स्टैंडर्ड जो हमारे फार्मूला है वो पता है, तो आप इजीली कोई भी एग्जाम्पल कर सकते हैं।